नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपके प्यार की बारिश और बाहर बारिश ही बारिश। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi Patel Space Tech Enterprises से। आज हम लोग समझेंगे जो TVS का मशीन है, ये P T two six two machine है, इसमें जीएसटी कैसे डिफाइन होगा। जीएसटी का जो परसेंटेज है, लाइक इसमें अपने चार टैक्स आते हैं, चार जीएसटी हैं, लाइक फाइव है, ट्वेल्व है, एटीन है, ट्वेंटी एट है, तो वो कैसे डिफाइन होगा। फाइव आपको डिफाइन करना है, फाइव परसेंट डिफाइन करना है, तो फाइव परसेंट में ढाई सी जी एस टी और ढाई एस जी एस टी कैसे डिफाइन होगा, तो वो सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे। ये P T two six two है, पॉस टर्मिनल है टी वी एस का टू सिक्स टू, दो इंच का प्रिंटर है, दो लाइन का display है, सिक्स हॉट कीज़ है और बहुत सारा हमारे चैनल में आपको मिलेगा इससे रिलेटेड या डिजिटल से रिलेटेड हमारे चैनल में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। लाइक आप हमारे पास barcode scanners, barcode printers, thermal printers, restaurant का machine, label, ribbon, billing machine में बहुत सारे टोकन डिस्पेंसर, कैलकुलेटर वाला मशीन, तो बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों। टी वी एस में जो ये P T two six two machine है, P T two six two में आज हमारा ये पाँचवा वीडियो है। पहले वीडियो में आपको मिलेगा कि आइटम कैसे फीड होगा, बिलिंग कैसे होगा, रिपोर्ट कैसे जनरेट होगा, सारी चीज़ें उसमें मिलेंगी। दूसरे में रिपोर्ट पार्ट, तीसरे में भी और ज़्यादा रिपोर्ट पार्ट्स, चौथे में आपका आइटम रिटर्न, आइटम रिटर्न कैसे होगा। कल की डेट में आप गलती से बिल कर देते हैं, फाइव बिल करना है आपको, फिफ्टी बिल कर देते हैं, फोर्टी फाइव आपको रिटर्न करना पड़ेगा, तो वो कैसे आप रिटर्न करेंगे वो हमारे चैनल में आपको पुराने सारे के सारे वीडियोज़ में मिल जाएगा। दोस्तों आज हम समझेंगे कि इसमें जीएसटी कैसे डिफाइन होगा। तो ये फ्रेश मशीन है, आपको ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको क्या करना है, इसको टैक्स मोड पे करना पड़ेगा। मशीन जो आपका आता है वो ट्रेनिंग मोड में रहता है, ट्रेनिंग मोड से हमें यूज़र मोड पे करना पड़ेगा, यूज़र मोड से टैक्स मोड पे करना पड़ेगा। तो शुरू में आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए वन, लॉगिन करने के लिए आपको one one clerk double zero double zero enter करना है और उसके बाद आपको जेड रिपोर्ट निकाल लेना है। ये जेड रिपोर्ट अपना निकल गया। जेड रिपोर्ट जब आप निकालेंगे तो इसमें एक मशीन नंबर आएगा। ये जो है ये आपका मशीन नंबर है वन नाइन ज़ीरो नाइन एट, ठीक। तो ये आपका मशीन नंबर है वन नाइन ज़ीरो नाइन एट। तो हमें क्या करना है, हमें लॉगिन करने के बाद जस्ट अपने को सिस्टम सेट पे जाना है। ये क्लर्क वाला बटन है, मीनू का काम करता है। जस्ट ये क्लर्क वाला बटन प्रेस करके अपन सिस्टम सेट में गए। सिस्टम सेट में जाने के बाद पहला ऑप्शन आपको मिलेगा चेंज टू यूज़र मोड। तो मशीन पहले ट्रेनिंग मोड से यूज़र मोड पे आएगी। यूज़र मोड पे मशीन करने के लिए आपको मशीन नंबर डालना पड़ेगा। आपका हर मशीन का अलग-अलग मशीन नंबर होगा। जैसे इस मशीन का है वन नाइन ज़ीरो नाइन एट, तो हमने वन नाइन ज़ीरो नाइन एट कर दिया और एंटर कर दिया। तो मशीन क्या होगा कि मशीन ट्रेनिंग मोड से यूज़र मोड में आएगा। यूज़र मोड में आने के लिए मशीन एक बार ऑफ होगा और फिर मशीन आपका ऑन होगा। अब ये मशीन आपका यूज़र मोड पे आ गया। नॉर्मल मोड पे चलाना है तो यूज़र मोड में मशीन चलाइए, लेकिन आपको जीएसटी डिफाइन करना है तो मशीन को आपको टैक्स मोड पे रखना पड़ेगा। टैक्स मोड में रखने के लिए फिर से हमें वहीं पे जाना है। हमने ये लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद हमें सिस्टम सेट पे जाना है, सिस्टम सेट में एंटर करना है। अब यहाँ पे ऑप्शन आपको जो मिलेगा Change to training mode, training mode में अपने को नहीं करना है, अपने को टैक्स मोड पे करना है, तो ये डाउन एरो की करेंगे, टोटल Price वाला बटन प्रेस करेंगे तो ये इसमें आए, आपको आएगा change to tax mode. Tax mode में एंटर किया, मशीन नंबर आपका डालना है 19098। ये फिर से मशीन ऑफ होगा और मशीन अब जो है आपका मशीन टैक्स मोड पे पहुंच गया। ठीक है, ये आपका मशीन जो है टैक्स मोड पे पहुंच गया और हमने लॉगिन कर लिया। अब हमें एक आइटम पहले डिफाइन करना पड़ेगा, तो आइटम डिफाइन करने के लिए पुराने वीडियो में आपको मिल जाएगा, हम इजीली अभी आइटम डिफाइन कर लेते हैं। आइटम डिफाइन करने के लिए आइटम का नेम, Price डालेंगे, टैक्स इंडेक्स, टैक्स इंडेक्स आएगा, टैक्स इंडेक्स यहाँ पे वन टू करेंगे। वन टू मीन्स कि जैसे फाइव परसेंट अपने को डिफाइन करना है तो ढाई परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट आपका सी जी एस टी होगा, two point five percent S G S T होगा, दोनों टैक्स हम लोग डिफाइन करेंगे। इसमें आप आठ टैक्स डिफाइन कर सकते हैं। आठ टैक्स मीन्स कि जो चार अपने टैक्स हैं फाइव, ट्वेल्व, एटीन और ट्वेंटी एट, तो फाइव को दो उसमें डिफाइन करना पड़ेगा, C G S T, S G S T, ऐसे करके आप सारे टैक्सेस डिफाइन कर सकते हैं। अभी हम लोग समझेंगे कि फाइव परसेंट कैसे डिफाइन होगा। तो हमने टैक्स इंडेक्स यहाँ पे वन टू कर दिया और एंटर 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 करके हम लोग बाहर आ गए। तो ये तो आइटम में आपको जो टैक्स इंडेक्स डालना है वो है। उसके बाद हमें क्या करना है, क्लर्क वाला बटन प्रेस करके हमें सिस्टम सेट पे आना है। ये हम लोग सिस्टम सेट पे आ गए। सिस्टम सेट में आने के बाद एंटर करना है और एंटर करने के बाद अप एरो की Price वाला बटन प्रेस करना है। Price वाला बटन प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा फिसल सेट। फिसल सेट में आपको जाना है और एंटर करना है। इसमें आपको पहला ही ऑप्शन दिखेगा tax rate. Tax rate, tax rate में आपको एंटर करना है। यहाँ पे आपको जो इंडेक्स हमने किया था वो डिफाइन करना पड़ेगा। तो टैक्स इंडेक्स वन टू एट define कर सकते हैं। अभी हमने वन वाला किया, then enter किया। टैक्स फ्लैग, टैक्स फ्लैग में आपको कुछ भी नहीं रखना है। टैक्स नेम, टैक्स नेम यहाँ पे आपको लिखना है, like C G S T two point five percent है तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, पुट करना पड़ेगा। तो ये हमें C G then S T space दे दिया और टू पॉइंट फाइव परसेंट लिखना पड़ेगा इसमें। तो टू, ये आपका आ गया पॉइंट, ये हो गया फाइव एंड परसेंटेज, तो ऐसे करके टू पॉइंट फाइव परसेंट हो गया। हमने एंटर किया। ये tax depend on tax, tax depend on tax में आपको ज़ीरो रखना है और टैक्स रेट आया। टैक्स रेट में हमें क्या करना है, टू पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पे डालना है। ये हमारा टू पॉइंट फाइव परसेंट हो गया। फिर से आपको टैक्स रेट में जाना है, एंटर करना है, वन किया, एंटर किया हमने, इसमें कुछ नहीं, इसमें भी कुछ नहीं। टैक्स डिपेंड ऑन टैक्स, यहाँ पे आपका ज़ीरो रहेगा और एंटर करके आपको बाहर आ जाना है। तो ये टैक्स इंडेक्स, टैक्स रेट अभी एक नंबर का डिफाइन हुआ, मीन्स ढाई percent C G S T define हुआ। हमें एस जी एस टी भी ढाई परसेंट डिफाइन करना है, तो टैक्स रेट में फिर से अपने को एंटर करना है, टैक्स इंडेक्स दो करना है, दो करने के बाद एंटर करना है, फ्लैग में आपको कुछ भी नहीं लिखना है। फिर आपको यहाँ पे एस जी एस टी अपने को टू पॉइंट फाइव परसेंट लिखना पड़ेगा। तो हमें एस G then S T space two point five percent. ये ऐसा करना है। टैक्स डिपेंड ऑन टैक्स आपको यहाँ पे जो रखना है वन और एंटर करके बाहर आना है। फिर से आपको टैक्स रेट में जाना है। टैक्स रेट में जाने के बाद टैक्स इंडेक्स टू एंटर करना है। फ्लैग में कुछ भी नहीं रहेगा। यहाँ पे आपका नेम ऑलरेडी लिखा हुआ है। Tax depend on tax, tax depend on tax यहाँ पे आपका ज़ीरो होना चाहिए, कुछ भी नहीं करना है। ये आपको एंटर करना है। पेपर रोल का एरर है, एरर 80 जो है, एरर 80 आपका पेपर रोल का है, तो हमने अभी पेपर रोल लगा लिया। और फिर से मैं आपको वही प्रोसेस बता देता हूँ। ये system set, fiscal set, tax rate, tax rate में टू एक हमने डिफाइन कर लिया था, ये दूसरा है। टैक्स फ्लैग में कुछ नहीं रखना है। यहाँ पे आ, आपका एस जी एस टी ढाई परसेंट आ गया, टैक्स डिपेंड ऑन टैक्स यहाँ पे ज़ीरो आ गया और आ, ये आपको ऐसे करके एंटर कर देना है। दोस्तों ये वाला जो मशीन है, ये वाला मशीन हम लोग कई बिज़नेस में यूज़ कर सकते हैं, लाइक रेस्टोरेंट, पब्लिक होटल्स है, जूस शॉप्स है, कॉफ़ी शॉप्स है, स्पा है, डेयरी शॉप्स है, स्मॉल गारमेंट शॉप्स हैं, फुटवेयर शॉप्स हैं, ice cream shops, petrol pumps, beauty parlour, cafe, fast food joints, temples, fuel station, novelty gift. तो बहुत सारी बिज़नेस में आप लोग इसको यूज़ ले सकते हैं, जिससे सारा का सारा आपका ट्रैक रिकॉर्ड मिलता है कि सवेरे से शाम तक का कितना सेल हुआ, आइटम वाइज सेल कितना हुआ। तो ऐसे आपको ये एक छोटा सा डिवाइस है जिसमें आपका सारा का सारा ट्रैक रिकॉर्ड पूरा मेंटेन हो जाता है। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमें बताएं कि आपको कैसा वीडियो चाहिए या आपको कमेंट्स करना है कि आपको वीडियो ये कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, हम अब ये समझते हैं कि ये हमारा टैक्स डिफाइन हो गया। एक चीज़ और, यहीं पे आपको एक बार कैंसिल करना है और ऑप्शन, जैसे सपोज हमने एक नंबर में समोसा फिट कर रखा है, समोसा का Price दस रुपये है, तो वो जो है दस रुपये पाँच परसेंट उसमें इंक्लूड रहेगा या प्लस रहेगा। उसके लिए आपको क्या करना है, यहीं पे आपको फिसल सेट में ऑप्शन मिलेगा। ये अभी जो है फिसल सेट आ रहा है, फिसल सेट में एंटर करना है। टैक्स रेट हमने डिफाइन किया, यहीं पे एक आपको ऑप्शन मिलता है Price इंक्लूडिंग टैक्स। यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको price including tax, price including tax, इसमें यस है, मीन्स जो समोसे का Price हमने दस रुपये डाला तो वो उसमें ढाई percent C G S T, ढाई percent S G S T, total पाँच परसेंट उसमें इंक्लूड होके आएगा। या आपको प्लस करना है तो यहीं पे ज़ीरो करके आपको एंटर कर देना है। दोस्तों एक चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ और, मशीन आप डाउन एरो की करते जाएंगे, एक ऑप्शन मिलेगा प्रिंट टैक्स, प्रिंट टैक्स जो है तो टैक्स आपको प्रिंट इसमें होगा कि नहीं होगा वो वाला ऑप्शन है। तो जस्ट हम लोग ये समझ लेते हैं, print tax on receipt, receipt में टैक्स प्रिंट होगा कि नहीं होगा। नया मशीन आता है, कभी आपको टैक्स प्रिंट होगा कभी नहीं होगा, तो ये वाला भी ऑप्शन आप शुरू में ही कर लीजिए तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे प्रिंट रिसिप्ट ऑन टैक्स यहाँ पे वन है, ठीक है। तो ये हमारा सारा का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बिल बना के समझेंगे कि टैक्स जो हमने डिफाइन किया था वो कैसे डिफाइन हुआ। तो हमें क्या करना है, हमने बिल करने के लिए फोर क्वांटिटी बिल करना है, तो फोर इंटू किया, आइटम का कोड प्रेस किया और पी एल यू प्रेस किया, तो समोसा जो है आपका चालीस रुपये आ गया।
सर
हमने एंटर किया। एंटर करने के बाद ये हमारा बिल आया।
हाँ सर नहीं है
बिल में जो इसमें मेंशन हुआ, लाइक इधर आपका फर्म का नेम आ गया, एड्रेस आ गया, फ़ोन नंबर आ गया, इनवॉइस नंबर आ गया, डेट आ गया, टाइम आ गया, आइटम का नेम, कितना क्वांटिटी, कितने रुपए का बिल, जीएसटी डिटेल।
होटल
यहाँ पे आप देखिए GST detail, CGST 2.5 percent zero point nine five, S G S T two point five percent zero point nine five and total amount, total amount forty rupees है।
अच्छा अरे नहीं sir
टोटल टैक्स आपका point nine five, point nine five, one point nine zero है।
कोई बढ़िया
नेट अमाउंट फोर्टी रुपीज़ है और टोटल ये फोर्टी रुपीज़ का मीन्स हमारा पूरा का पूरा जो हमने C G S T S G S T define किया था तो वो हमने पूरा का पूरा डिफाइन कर लिया।
कोहली बताया था क्या एल
अब हम लोग समझ लेते हैं कि रिपोर्ट जब लेंगे, रिपोर्ट लेने के बाद रिपोर्ट में कैसे आएगा, तो Z का डेली रिपोर्ट ले रहे हैं हम। यहाँ पे भी ये आपको रिपोर्ट में भी सारा का सारा डिफाइन होगा। जैसे Z का डेली रिपोर्ट है, Z1 है, then net sale one means कि एक बिल कटा, टोटल चालीस रुपये का सेल हुआ, drawer कैश अमाउंट चालीस रुपये। यहाँ पे Tax report है, Tax report में C G S T two point five percent zero point nine five, S G S T two point five percent one point nine zero point nine five, total tax one point nine five. और आपने अगर चार टैक्स डिफाइन किया लाइक फाइव, ट्वेल्व, एटीन, ट्वेंटी एट, तो ये सारा का सारा एक एक चीज़ पूरा का पूरा यहाँ पे आपका डिफाइन हो जाएगा। नॉन टैक्सेबल सेल अमाउंट सारा का सारा ये आपका पूरा डिफाइन हो जाएगा। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए, मस्त रहिए, मस्ती में रहिए और इस दुनिया को अच्छे से अच्छा बनाते रहिए। धन्यवाद।